दोस्तों, आप सभी से नमस्कार। आप देख रहे हैं FaridabadNews। मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह। जैसा कि आप लोग जानते हैं, नूह मेवात में हिंसा हुई, आगजनी हुई, गाड़ियां फूकी गई। उसके बाद फरीदाबाद में, पलवल में, नूह में, गुरुग्राम में माहौल थोड़ा सा ख़राब हुआ। फरीदाबाद भी रेड जोन जोन में है। यहाँ की पुलिस बहुत ज़्यादा हाई अलर्ट पर है। तो कुछ लोगों ने एक्शन का रिएक्शन देने का प्रयास किया, लेकिन फरीदाबाद पुलिस काफ़ी सतर्क है, काफ़ी एक्टिव है और इस मामले में कार्रवाई की जा रही है। तो फरीदाबाद पुलिस ने अब तक जो कार्रवाई की है मैं वही बताऊंगा। सेक्टर अट्ठावन थाना एरिया में एक धार्मिक स्थल पर हमला हुआ और हमले के बाद फरीदाबाद पुलिस ने क्या कार्रवाई की आपको बताते हैं। गिरफ्तार आरोपियों की पहचान पलवल जिले के असावटी गांव के रहने वाले रवि तथा प्रवेश के रूप में हुई है। दो नामजद आरोपी मनोज व रवि नगला जोगियान के हैं। अन्य आरोपियों की भी पहचान हो रही है। आरोपियों के खिलाफ धार्मिक सद्भाव को बिगाड़ने, हिंसा भड़काने, अवैध हथियार अधिनियम, साजिश, सरकारी आदेशों की अवहेलना इत्यादि संगत धाराओं के तहत नामजद चार आरोपियों व अन्य के खिलाफ थाना सेक्टर अट्ठावन में उदयपाल सब इंस्पेक्टर की शिकायत पर मुकदमा दर्ज किया गया है। पुलिस द्वारा इस प्रकार के अपराध को चिन्हित अपराध की श्रेणी में रखा गया है, जिसमें पुलिस द्वारा त्वरित कार्रवाई करके आरोपियों को चंद महीनों के अंदर सख्त से सख्त सजा दिलवाई जाएगी, ऐसा पुलिस का कहना है। और जो घटना हुई उसके बारे में जानकारी देते हैं। रात करीब 12 बजे एसआई उदयपाल अपनी टीम के साथ एरिया के धार्मिक स्थलों के आसपास गश्त कर रहे थे। गुप्त सूत्रों से सूचना प्राप्त हुई कि सीकरी व कैली गांव में धार्मिक स्थल पर कुछ असामाजिक तत्वों ने हमला करके हिंसा भड़काने की कोशिश की है। उपद्रवियों के पास पेट्रोल से भरी बोतल है, किसी धार्मिक स्थल को नुकसान पहुंचा सकते हैं, ऐसी सूचना पुलिस को मिली थी। सूचना मिलते ही पुलिस टीम ने थाना प्रभारी अनूप कुमार व पुलिस चौकी सीकरी प्रभारी सुनील कुमार को सूचित किया और मौके पर पहुंचे। उच्च अधिकारियों को सूचना दी गई। सूचना मिलते ही DCP NIT Narendra Kadian, ACP Mujesar Sudhir Taneja, crime branch की टीमें मौके पर पहुंची। पुलिस को आता देख आरोपी तितर बितर हो गए और अपनी मोटरसाइकिल व सवा, पर सवार होकर भागने की कोशिश करने लगे। पुलिस ने सरकारी गाड़ी बुलेट मोटरसाइकिल के पीछे लगा दी और काफ़ी देर की कड़ी मशक्कत के पश्चात मोटरसाइकिल सवार दोनों आरोपियों को काबू कर लिया। आरोपियों के कब्जे से एक देसी पिस्टल, पांच जिंदा कारतूस, एक देसी कट्टा तलवार, कुछ पेट्रोल से भरी व खाली बोतल बरामद हुई। पुलिस द्वारा अन्य आरोपियों को चिन्हित कर लिया गया है, उनकी तलाश की जा रही है, उन्हें जल्द गिरफ्तार किया जाएगा, ऐसा फरीदाबाद पुलिस ने बयान जारी किया है। तो ये सीकरी में ये बवाल होने वाला था, लेकिन पुलिस ने इसको रोक दिया। इसके अलावा एक केस हुआ था फरीदपुर गांव में और उस केस में पुलिस ने क्या कार्रवाई की है आपको बताते हैं। फरीदपुर गांव में 20 से 25 नकाबपोश आरोपियों ने चंद्रपाल और आमिर के घर गेट पर की तोड़फोड़। ये तोड़फोड़ हुई थी जिसमें बीपीटीपी थाने ने मुकदमा दर्ज किया और इसकी जो जानकारी मिली मैं आपको बताता हूँ। फरीदपुर निवासी आमिर ने पुलिस को शिकायत में बताया कि रात करीब 12 बजे वह अपने मकान में सो रहा था तो बाहर से तेज़ आवाज़ें आईं। आरोपी उनके पड़ोसी चंद्रपाल को गालियां देने लगे और घर के गेट पर ईंटें मारने लगे। 20-25 व्यक्ति कपड़े से मुंह ढककर हाथों में तलवार, कुल्हाड़ी व डंडे लिए हुए थे। लाठी डंडे से गेट पीट रहे थे। आसपास के लोग इकट्ठे हुए तो आरोपी जान से मारने की धमकी देकर भाग गए। आरोपियों के खिलाफ थाना बीपीटीपी में भारतीय दंड संहिता की धारा 148, एक सौ उनचास, चार सौ सत्ताईस, चार सौ अंठावन, पाँच सौ छः संगीन धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज किया। काफ़ी सज़ा है इसमें। किसी भी समुदाय के लोग धार्मिक सौहार्द और सद्भाव को बिगाड़ने की कोशिश ना करें, ऐसा पुलिस का कहना है और उनसे सख्ती से निपटा जाएगा। इसके अलावा भड़काऊ पोस्ट ना करें। और ये तमाम बातें पहले भी हमने आपको बता दी। पुलिस की नज़र है, पुलिस देख रही है कौन क्या कह रहा है, क्या कर रहा है। और आज फरीदाबाद पुलिस कमिश्नर और फरीदाबाद के डेप्यूटी कमिश्नर डीसी साहब फिर से दौरा करेंगे पूरे फरीदाबाद में। और कोई भी असामाजिक तत्व अगर करने का प्रयास करेंगे तो उनके साथ सख्ती से निपटा जाएगा ऐसा। तो यही जानकारी प्रशासन की तरफ से आई थी, तो हमने सोचा आपको बताते हैं। देखिए नेट बंद हो गया है तो सब परेशान हो रहे हैं, कह रहे हैं हमारे मोबाइल में नेट नहीं आ रहा। सुबह से मुझे 200 लोगों ने फ़ोन किया कि भाई नेट कब आएगा। वैसे तो हमने बता दिया है, लेकिन मोबाइल में नेट नहीं चल रहा है तो लोगों को पता नहीं चल रहा है, क्योंकि हम जो खबरें भी दिखाते हैं वो सिर्फ ब्रॉडबैंड वाले देख पाते हैं, मोबाइल वाले तो देख नहीं पाते। इसलिए फ़ोन करके पूछते हैं भाई नेट कब चलेगा, नेट कब चलेगा। कल एक बजे से चार बजे तक नेट चला था तो लोगों ने थोड़ा बहुत न्यूज़ देख ली और जानकारी मिल गई, लेकिन आज एक बजे से चार बजे तक जो नेट कल चला था आज नहीं चल रहा है, इसकी वजह से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। तो फरीदाबाद में माहौल ठीक रहेगा तो नेट भी जल्दी चल जाएगा और सबका काम फिर से शुरू हो जाएगा। FaridabadNews से धर्मेंद्र प्रताप सिंह, नमस्कार।